Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। ये आप लोगों की quick energy update है और हम देखेंगे आपके पर्सन की करंट फीलिंग्स और थॉट्स आपके लिए आज क्या हैं। ये सारे स्टार साइंस की रीडिंग होती है, ये एक शॉर्ट रीडिंग है और बिल्कुल टाइमलेस है। सो देखते हैं कि आज आपके पर्सन कैसा फील कर रहे हैं और क्या सोच रहे हैं, उनकी करंट फीलिंग्स और थॉट्स, उनकी करंट फीलिंग्स और थॉट्स। हमारे पास है टू ऑफ पेंटिकल्स, फिर है the chariot, okay we have eight of wands, seven of swords, four of pentacles, six नहीं ten of pentacles, wow, king of cups, wow, and the world. Very nice energy. यहाँ पे स्कॉर्पियो बहुत स्ट्रॉन्ग है, Aries, Sagittarius, Taurus, Capricorn, Virgo, ये स्टार साइंस हैं, पाइसीज, कैंसर। लेकिन मैं हमेशा आपसे कहती हूँ आपने एनर्जी पे फोकस करना है, और पता नहीं आज मैंने स्टार साइंस क्यों डिस्कस कर ली है, वैसे सब स्टार साइंस के लिए रीडिंग है। सो, क्या फील कर रहे हैं आपके पर्सन, क्या सोच रहे हैं? This person genuinely loves you with this king of cups. बहुत ज़्यादा इमोशंस, बहुत ज़्यादा फीलिंग्स, लव, बहुत ज़्यादा रिसेप्टिव एनर्जी में है, कम्युनिकेट करना चाहते हैं। आज आपके पर्सन से आपकी बहुत ज़्यादा कम्युनिकेशन बैक एंड फोर्थ हो सकती है, कॉल्स, टेक्स्ट, हो सकता है आपसे कहें कि मुझे अपनी पिक्चर भेज दो, I am missing you so much. हो सकता है एग्जैक्टली वो आपसे ये वर्ड्स कहेंगे। और ये सब कुछ हो रहा है एक बहुत ज़्यादा लंबी स्टबननेस के बाद। हो सकता है ये इंसान बहुत दिनों से सोच रहे थे कि मैं ओपन अप हूँ या ना हूँ। हो सकता है आप दोनों में कुछ नाराज़गी चल रही थी, हो सकता है कि बहुत ज़्यादा कुछ टाइम से आप लोग कम्युनिकेट नहीं कर रहे थे, तो अब आपके पर्सन आपसे कम्युनिकेट कर रहे हैं। हो सकता है पिछला कुछ टाइम वो बिज़ी थे, आपसे कनेक्ट नहीं कर रहे थे इस वजह से भी। तो मुझे अब लग रहा है कि ये इंसान आपसे बात करने वाले हैं, आपसे कम्युनिकेट करने वाले हैं। बॉटम ऑफ द डेक पर पेज ऑफ पेंटिकल्स है, इससे भी हमें पता चल रहा है कि ये इंसान आपको कुछ ऑफ़र करने वाले हैं, कोई बहुत स्वीट एफर्ट करने वाले हैं आपके लिए। तो आप लोगों के दरमियान जो डिस्टेंस आया हुआ था, जो गैप आया हुआ था, बेसिकली आपके पर्सन उस गैप को ख़त्म करना चाहते हैं। कुछ लोगों के लिए मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि आपका एक साइकिल एंड हो चुका है आपके पर्सन के साथ, तो नया साइकिल शुरू हो रहा है विद दिस वर्ल्ड एनर्जी। बिल्कुल नए तरीके से आप लोग कनेक्ट करेंगे। अब मुझे समझ नहीं आ रही मैं किस तरह इसको वर्ड्स में एक्सप्लेन करूं, बट डिफरेंट कुछ चेंज हो रहा है और ये पॉजिटिव चेंज है। यानी हो सकता है कि कुछ लाइफ में चीज़ें थीं जिनकी वजह से आप लोगों का कनेक्शन स्टक था, कुछ चीज़ें थी जिनका आप लोग वेट कर रहे थे कि ये हो जाएंगी तो फिर आपकी कनेक्शन की प्रोग्रेस होगी या कुछ भी इस तरह से। तो हो सकता है कि कुछ चीज़ें हो गई हैं उनकी लाइफ में, अब डायरेक्शन क्लियर आप लोगों को मिल चुकी है, रोड साफ़ हो चुका है आप लोगों के लिए। I don't know ये मैसेजेस कैसे आपसे रेजोनेट करेंगे, बट I feel कि आप लोगों के लिए रोड साफ़ हो रहा है या हो चुका है और अब आप लोग इस रोड पे चलेंगे आराम से। ये नया साइकिल है आपका आपके पार्टनर के साथ जो शुरू हो रहा है। इसमें आप ज़्यादा एक दूसरे के बारे में जानेंगे, इसमें एक, एक नेक्स्ट लेवल होगा अंडरस्टैंडिंग का। अभी भी हो सकता है आप लोगों के दरमियान बहुत अंडरस्टैंडिंग है, एक दूसरे को समझते हैं, बट उससे भी एक नेक्स्ट लेवल पर अंडरस्टैंडिंग जाने वाली है और डीपर लेवल पर आप एक दूसरे को समझने वाले हैं कि अच्छा इसके अंदर ये आदत भी है, अच्छा ये ऐसे भी करती है, अच्छा ये ऐसे भी करता है, अच्छा दुख में ये इस तरह से डील करता है, अच्छा ऐसे सिचुएशन में ये ऐसे करता है। तो कुछ डीपर होने वाला है लेवल अंडरस्टैंडिंग का, आई फील। ये बिल्कुल एक नया साइकिल इस तरह से है आपका उनके साथ और मुझे लगता है कि बहुत स्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं आप लोग, आप लोगों का कनेक्शन। और फिर ये जो टेन ऑफ पेंटिकल्स है, ये तो फैमिली का कार्ड है, आपको पता है, लॉन्ग टर्म का कार्ड है। स्टेबिलिटी I think मैंने बोल दिया है। I just feel कि ये, ये भी हो सकता है कि लिटरली आपके पर्सन अब फैमिली बनाने का सोच रहे हैं। हो सकता है कोई गोल था, कोई काम था जो उनका रुका हुआ था, नहीं हो रहा था, वो हो गया है। अब वो ये सोच रहे हैं, उनका फोकस अब ये है कि अब इस कनेक्शन पर उन्होंने काम करना है, इसको अब आगे लेकर जाना है। इस कनेक्शन को काफ़ी पीछे रखा हुआ था उन्होंने और अब वो ये सोच रहे हैं कि अब बारी आ गई है हमारे इस कनेक्शन की, अब बारी आ गई है हमारी। ये भी हो सकता है कि अब हमारा टाइम आ गया है, अब हमने अपने लिए कुछ करना है, अब जिम्मेदारियां निभा ली हैं, चीज़ें कर ली हैं, अब हमारा टाइम आ गया है। कुछ लोगों के लिए ये भी हो सकता है। सो I feel कि काफ़ी टाइम टेकिंग था प्रोसेस, काफ़ी टाइम लेने के बाद अब आप लोग इस, इस माइंडसेट की तरफ जा रहे हैं, इस डायरेक्शन की तरफ जा रहे हैं। सो ये आपकी quick energy update थी। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और अगर नए थे लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।